Hey guys, welcome to the next video of classical optimization techniques course. तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि एक hessian matrix को कैसे यूज किया जाता है अनकंस्ट्रेंड optimization को सॉल्व करने के लिए। लेकिन अब इसके अंदर क्या है भाई, इसके अंदर ये है कि we will be using more than one variable over here. मतलब कि यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया होगा उसके अंदर एक वेरिएबल से ज़्यादा होगा। हमने पिछली वीडियो में देखा था कि जो हमारे को दिया हुआ था objective function, it had only one variable, इसलिए हमने सिंपल डिफरेंशिएशन का यूज़ किया था। लेकिन अब यहाँ पे हमारे पास मोर देन वन वेरिएबल है, तो हम यूज़ करेंगे hessian matrix को। So guys, before starting with the video, do not forget to subscribe my channel. So let's now begin. तो अब इसमें देखते हैं कि भाई हमारे को क्या दे रखा है। पहले हमने देखा था केस वन, ठीक है, हमने केस वन देखा था जिसके अंदर एक ही वेरिएबल था। लेकिन अब क्या सीन है, हमारे पास केस टू है and it means that we will have more than one variable. ठीक है, मतलब कि हमारे पास जो फंक्शन दे रखा होगा, मान लीजिए for example we have been given a function f x, और उसके अंदर हमारे को उसके अंदर हमारे को जो फंक्शन दे रखा है वो है f x one plus two x two plus x one x two minus x one square minus x two square. अब इसके अंदर आप देखेंगे तो वी हैव टू वेरिएबल्स। कौन कौन से दो हैं भाई, एक एक्स वन है, एक एक्स टू है। हमारे पास इसमें दो वेरिएबल है, तीन भी हो सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे प्लस एक्स थ्री भी लिखा है, तो यहाँ पे हमारे पास तीन वेरिएबल हो जाते हैं, मतलब वन से ज़्यादा हैं, तो we will use Hessian matrix. तो अब देखते हैं भाई hessian matrix को कैसे यूज करते हैं। अब एक चीज पढ़ते हैं, f x. F x is the function which have been given to us, मतलब कि ये कैपिटल एफ से लिखो स्मॉल एफ से लिखो एक ही बात है, ठीक है। Now we form the Hessian matrix to decide about the nature of f x. अब नेचर का मतलब होता है we have to find out whether the function that has been given to us कि वो मैक्स है या मिन है। मतलब कि जो हमारे को फंक्शन दे रखा है, ये जो फंक्शन दे रखा है, ये हम इससे पैसे पता लगाएंगे कि ये मैक्स का है या मिन का है। ठीक है, देख लेते हैं भाई कैसे पता लगाएंगे। इसके लिए हम फॉर्म करते हैं hessian matrix. इसके लिए हम फॉर्म करते हैं hessian matrix. अब इसको ध्यान से देखना, घबराना नहीं है, इससे आसान है, बहुत आसान है, इससे आसान कुछ नहीं है। ठीक है, ये हमारा hessian matrix है। This is our Hessian matrix which is a three by three matrix, या फिर हम कह सकते हैं कि hessian matrix हमारा एन बाई एन मैट्रिक्स होता है हमेशा। मतलब कि हमारा hessian matrix हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स होगा। अब भाई कुछ जो स्मार्ट बच्चे होते हैं आपकी तरह, वो एक डाउट पूछते हैं, वो एक डाउट पूछते हैं कि सर ये तो हमारा थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है, तो मतलब कि अगर हमारे सिर्फ दो वेरिएबल होते, एक्स वन और एक्स टू, सिर्फ दो वेरिएबल होते, तो क्या है तब भी यही बनता मैट्रिक्स? नहीं, तब ये नहीं बनता मैट्रिक्स, कुछ फर्क नहीं है और छोटा हो जाता, बल्कि आपके लिए इजी हो जाता। सिर्फ इतना पार्ट कंसिडर करा जाता अगर आपका दो वेरिएबल्स अवेलेबल होते हैं, मतलब कि टू क्रॉस टू। ये आपके लिए यूज़ किया जाएगा, टू क्रॉस टू लिखा है, ये आपके लिए तब यूज़ करा जाएगा इतना पार्ट सिर्फ जब हमारे पास दो वेरिएबल होंगे। लेकिन मान लीजिए इस क्वेश्चन के अंदर हमारे को तीन वेरिएबल दे रखे हैं, so we will be using this big form. तब हम ये बड़ा वाला फॉर्म यूज करेंगे जब हमारे पास तीन वेरिएबल्स दे रखे होंगे। ठीक है, बस इतनी बात ध्यान रखनी है आपको। अब हम देखते हैं कि भाई ये सब लिखा क्या है, ये सब अब लिखा क्या है। ठीक है, कुछ नहीं है, ये फंक्शन एफ एक्स है, इसको डबल डिफरेंशिएट कर दिया एक्स वन से, इसको डबल डिफरेंशिएट कर दिया फर्स्ट वेरिएबल से जो कि है एक्स वन, मतलब कि एक्स वन से डबल डिफरेंशिएट कर दिया, उसका यहाँ लिख दिया डिफरेंशिएशन डबल। अब उसी को हमने पहले को, अब ये जो सेकंड पार्ट है ये वाला हमारा, इसको हमने क्या करा, पहले d f x of del f of x one लिखा, इसको डिफरेंशिएट कर दिया एक्स वन से, डेल ऑफ एफ एक्स लिखा, इसको डिफरेंशिएट कर दिया डेल एक्स वन से। ठीक है, कर दिया। अब क्या करेंगे, इसको जो डिफरेंशिएशन के बाद आपका आएगा, ठीक है, करके दिखा दूं क्या मैं, करके दिखा देते हैं। यहाँ पे आपका आ गया वन, यहाँ पे आपका आएगा जीरो, यहाँ पे आपका आएगा x two minus two x one zero plus zero. ठीक है, तो अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to x two करेंगे, अब इस वाले पार्ट को with respect to x two करेंगे तो आपका अब यहाँ पे क्या आएगा वन, यहाँ पे क्या आएगा वन, क्योंकि भाई हमने इसको डबल डिफ्रेंशिएट किया है एंड पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करी है, मतलब कि अब हम सिर्फ इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, इससे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, बाकी सबको हमने कांस्टेंट अज्यूम कर लिया है। मतलब कि x two and x three अब हमें इसमें कांस्टेंट कंसिडर करेंगे जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स वन से। जब हमने कर लिया इसको डिफ्रेंशिएट एक्स वन से, फिर हमने इसको ये करने के लिए, ये करने के लिए एक्स टू से डिफ्रेंशिएट किया, जो कि फाइनली हमारा क्या आया वन, क्योंकि सिर्फ ये डिफ्रेंशिएट होगा, बाकी सब तो कांस्टेंट है भाई, बाकी सब तो कांस्टेंट है। अब हम इससे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे क्या आया वन। तो सिमिलरली हमने सारी जगह ऐसी करना है, यहाँ पे हमने एक्स वन से डिफ्रेंशिएट करना है पहले, फिर एक्स थ्री से कर देना है, यहाँ पे एक्स टू से करना है, फिर एक्स वन से कर देना है। ठीक है, यहाँ पे फिर एक्स टू से ही दोनों बार करना है, फिर एक्स टू से एक्स थ्री से, फिर एक्स थ्री से फिर एक्स वन से डिफ्रेंशिएट करना है, फिर यहाँ पे एक्स थ्री से करना है, फिर एक्स टू से डिफ्रेंशिएट करना है, फिर यहाँ पे दोनों बार एक्स थ्री से करना है। तो पैटर्न है। यहाँ पे आप देखेंगे तो हम उससे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं जो कि हमारा रो है, पहली रो है, एक्स वन से डिफ्रेंशिएट कर दिया पहले कॉलम में, दूसरी रो है दूसरा कॉलम है, दो बार एक्स टू से डिफ्रेंशिएट कर दिया, तीसरी रो है तीसरा कॉलम है, तीन बार एक्स थ्री से डिफ्रेंशिएट कर दिया। लेकिन ये बड़ा वाला मैट्रिक्स कब बनेगा अभी बताया था मैंने, जब हमारे पास तीन वेरिएबल होंगे।
और जब दो वेरिएबल होंगे so we will be using this smaller matrix, तो ये छोटा वाला मैट्रिक्स हम यूज करेंगे। चलो भाई इतनी बात तो समझ आ गई कि hessian matrix कैसे बनाते हैं, ऐसे बनता है hessian matrix, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। अब हमने ये बना लिया, हमारे पास फंक्शन दिया हुआ था, उसको इसके हिसाब से डिफ्रेंशिएट करके हमने ऐसे लिख दिया। अब भाई कैसे फाइंड आउट करें कि ये हमारे को नेचर क्या है इसकी, कि मतलब मैक्स देगा, मिन देगा, ये फंक्शन क्या देगा। अब हम बात पे आ जाते हैं जो मेन काम था हमारा, नेचर निकालना, ठीक है। तो उसके लिए हमारे को क्या करना पड़ेगा, we will see how to find out the definiteness, ठीक है। अब जब डेफिनेटनेस फाइंड आउट करेंगे फिर हम इस पार्ट पे आएंगे, ठीक है। जब ये निकालना सीख जाएंगे हम तब इस पार्ट पे आएंगे। तो भाई पहले देखते हैं कि डेफिनेटनेस निकालते कैसे हैं। मान लीजिए if the if a determinant of all the principal minors, ये माइनर्स लिखा है, if all the principal minors is greater than zero, is greater than zero, then the matrix is positive definite. अब भाई माइनर क्या होते हैं, आपको पता होगा, engineering स्टूडेंट है आप, कि माइनर्स क्या होते हैं मैट्रिक्स के अंदर। मान लीजिए कि ये मैट्रिक्स आया है मेरा, ये मैट्रिक्स आया है मेरा, तो पहला माइनर हो गया ये, दूसरा माइनर हो गया ये, ठीक है, तीसरा माइनर हो गया ये पूरा। तो पहले मैं ये डिटर्मिनेंट निकालूंगा, इसका डिटर्मिनेंट तो यही चीज़ होगी। फिर मैं इस टू बाई टू का डिटर्मिनेंट निकालूंगा जो कि सेम ही होगी, क्या बोलते हैं, सेम नहीं होगी, सॉरी, डिटर्मिनेंट निकालना आता है ना आपको, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। फिर हम थ्री बाई थ्री का निकालेंगे डिटर्मिनेंट, थ्री बाई थ्री का डिटर्मिनेंट निकालना आता है ना, पहले इसको लिखते हैं, फिर इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन करते हैं और फिर इससे माइनस करते हैं। तो वो सब मैं करके दिखाऊंगा जब इसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे दो hessian matrix पे, ठीक है, कि कैसे सॉल्व करना होता है डिटर्मिनेंट। अगर आपको याद नहीं है तो मैं सब बता दूंगा, उसकी चिंता मत करो, बस अभी समझ लो कैसे करना है, ठीक है। तो अगर हमारे जो माइनर्स के डिटर्मिनेंट आ रहे हैं, अगर वो ग्रेटर देन जीरो हैं सारे के, मतलब इसके भी, इसके भी और इस थ्री बाई थ्री के भी, अगर ये ग्रेटर देन जीरो हैं तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा मैट्रिक्स है वो पॉजिटिव डेफिनेट है। तो जो हमारा मैट्रिक्स है वो पॉजिटिव डेफिनेट है। और अगर ग्रेटर देन जीरो नहीं है, कुछ भी और है, कुछ और है, देन वी विल कंसिडर कि ये हमारे नेगेटिव डेफिनेट है मैट्रिक्स हमारा, मतलब कि इट से मतलब है कि matrix, the matrix is negative definite. दोबारा बता रहा हूँ, ठीक है। मैट्रिक्स बना लिया, डिफरेंशिएशन कर करके मैट्रिक्स बना लिया हेसियन का, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमने इंडिविजुअली माइनर्स के डिटर्मिनेंट निकाले, पहले इसका निकाला, फिर टू बाई टू का निकाला, फिर थ्री बाई थ्री का निकाला, इन सबके माइनर्स के डिटर्मिनेंट लिख लिख के देख लिए। अगर सारे ग्रेटर देन जीरो हैं डिटर्मिनेंट माइनर्स के, तो हम कहेंगे कि मैट्रिक्स जो है वो पॉजिटिव डेफिनेट है। अगर ऐसा नहीं है, अदरवाइज का मतलब है अगर ऐसा नहीं है तो वो नेगेटिव डेफिनेट है, ठीक है। बस इतनी बात ध्यान रखनी है आपको। क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अगली अगली वीडियो में, उसके बाद भी एक वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन। पहले टू बाई टू का करेंगे, फिर करेंगे थ्री बाई थ्री का, ठीक है। उस पर ध्यान मत दो अभी, वो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। अब मान लो कि हमने ये निकाल लिया, मैट्रिक्स बना लिया, डेफिनेटनेस भी निकाल ली माइनर्स के डिटर्मिनेंट को देख के। अगर हमारा नेगेटिव डेफिनेट है इफ ये मैट्रिक्स की रिप्रेजेंटेशन है एच एक्स नॉट, अगर हमारा मैट्रिक्स पॉजिटिव डेफिनेट है then we will say that the nature is of a relative minima, the nature is of a relative minima, ठीक है। लेकिन अगर अदरवाइज वाला पार्ट आ रहा है, ग्रेटर देन जीरो नहीं है, कुछ और नेगेटिव वैल्यू भी आ रही है एक में, ठीक है, then it is said to be negative definite. तो मतलब कि अगर हमारा मैट्रिक्स नेगेटिव डेफिनेट है तो हम कहेंगे that the function is of a nature of relative maxima. यहाँ पे रिलेटिव मिनिमा था, यहाँ पे रिलेटिव मैक्सिमा है, ठीक है। और when it is impossible to predict it is said to be indefinite. आप ऐसे वाले केसेस आते नहीं है ज़्यादातर कि हमारे को ना इम्पॉसिबल हो ज़्यादा डिटर्मिनेंट निकालना और फाइंड आउट करना कि क्या वैल्यू आ रही है, ऐसे केसेस कम होते हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है तो वो इनडेफिनेट कहलाता है, जब आप पता ही लगा पाओगे कि जीरो से बड़ा है छोटा है क्या है, क्योंकि उसमें शायद निकल ही नहीं पाता, ठीक है। तो उस केस में हम कहेंगे that f x has a point of inflection at x naught अगर हमारा मैट्रिक्स इनडेफिनेट है, अगर हमारा मैट्रिक्स इनडेफिनेट है। एक बार दोबारा शुरू से बता रहा हूँ कैसे सॉल्व करा है हमने सारी चीजें। फंक्शन दे रखा है क्वेश्चन में, ठीक है, hessian matrix बनाया ये डिफरेंशिएशन को फॉलो कर करके, ठीक है, hessian matrix बना लिया हमने। फिर हमने क्या करा, यहाँ पे हमने वो निकाल लिए डिटर्मिनेंट, सारे माइनर्स के डिटर्मिनेंट निकाल लिए, ठीक है। फिर अगर सारे ग्रेटर देन जीरो डिटर्मिनेंट तो मतलब पॉजिटिव डेफिनेट है, और पॉजिटिव डेफिनेट अगर हमारा मैट्रिक्स तो मतलब कि रिलेटिव मिनिमम की बात हो रही है, रिलेटिव मिनिमम की बात हो रही है। लेकिन अगर हमारा मैट्रिक्स नेगेटिव डेफिनेट आया है तो मतलब रिलेटिव मैक्सिमम है हमारा नेचर, मतलब हमारा रिलेटिव मैक्सिमम है। अगर मैट्रिक्स हमारा इंडेफिनेट आया है तो मतलब कि f x is a point of inflection, f x has a point of inflection. तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही था। आई होप आपको समझ आया होगा कि hessian matrix को कैसे ड्रॉ करते हैं, या फिर आपको उसका बेसिक फंडामेंटल समझ आया होगा कि इसको कैसे ड्रॉ किया जाता है और कैसे बनाया जाता है, ठीक है। अब हम इसको यूज करेंगे अगली वीडियो में, इससे next to next video, next video में भी करेंगे और इसकी अगली वीडियो, अगली से अगली वीडियो में भी करेंगे, ठीक है। क्योंकि हम दो क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन वन क्वेश्चन टू, एक होगा टू बाय टू का, एक होगा थ्री बाय थ्री का। टू बाय टू में हम ये वाला यूज करेंगे इतना सा, थ्री बाय थ्री में हम पूरा यूज करेंगे, ठीक है। सो गाइज आपको पूरा तरीके से समझ आ जाएगा जब मैं एक और क्वेश्चन कराऊंगा इस पर, ठीक है। So guys I hope you are able to understand this video. अगर आपको वीडियो समझ आई है, पसंद आया है, तो कमेंट सेक्शन में वाओ लिखिएगा, and it would be great to know that you are able to understand it, या फिर कुछ भी लिख सकते हैं आपको अच्छा लगा हो। एंड मैंने माइक भी नया लिया है, मैंने पिछली वीडियो में बताया था, सो आप माइक के बारे में बताइए भाई आवाज़ क्लियर है कि नहीं है और लाइटिंग कंडीशंस कैसी हैं, ठीक है। So guys before leaving do not forget to subscribe my channel. आप चैनल को SUBSCRIBE करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगी और ऐसी वीडियोस बनाने के लिए जिसको आपको हेल्प होगी, और आपको ना कोई और बुक रेफर करनी पड़ेगी, ना अलग वीडियोस देखनी पड़ेंगी, हो सकता है कि कॉलेज की क्लासेस भी अटेंड ना करनी पड़े, ठीक है, लेकिन अटेंडेंस अपनी सही रखना। So guys this is it for this video. I am Ronak Jain, a student of NSUT Delhi. See you in the next one.